So hello everyone, welcome back to my new video. Friends, आज का हमारा टॉपिक है प्राथमिक समूहों का सामाजिक महत्व। आज के हमारे इस वीडियो में हम प्राथमिक समूहों के सामाजिक महत्व के बारे में जानेंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। फ्रेंड्स, वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा, जिससे कि ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके। अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे बस यही एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट्स मिल सके। क्योंकि फ्रेंड्स, इस चैनल पर आपको इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस रेगुलर मिलती रहती हैं। तो चलिए अभी बिना किसी देरी के बढ़ते हैं वीडियो की ओर और जानते हैं प्राथमिक समूहों के सामाजिक महत्व के विषय में। फ्रेंड्स, प्रीवियस वीडियोस में हमने सामाजिक समूहों के बारे में जाना था, जिसमें हमने प्राथमिक और द्वितीयक इन दोनों ही समूहों के बारे में जाना। समाज में इन दोनों ही समूहों का अपनी अपनी जगह पर बहुत ही विशेष महत्व है। इनके कार्य ही इन्हें समाज में बहुत ही उपयोगी बनाते हैं। व्यक्ति के जीवन में इनका बहुत ही विशेष महत्व है, क्योंकि ये व्यक्तित्व का विकास करने में बहुत ही अधिक सहायक होते हैं। प्राथमिक समूह व्यक्ति के व्यक्तित्व के विकास में अभूतपूर्व योगदान देते हैं, क्योंकि जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जब एक शिशु जन्म लेता है उस टाइम पर वो एक शून्य के समान होता है, जिसे समाज के बारे में कुछ भी पता नहीं होता है, उसका ज्ञान एकदम शून्य होता है। वह परि-, जिस भी परिवार में जन्म लेता है उसी परिवार में पलता है, बड़ा होता है और वो परिवार ही उसे समाज के बारे में, समाज में कैसे व्यवहार करना है, कैसे उठना है, कैसे बैठना है, किससे कैसे बात करनी है, ये जो भी शुरुआती ज्ञान है ये सब उसको किससे मिलता है? परिवार से मिलता है। परिवार रूपी पाठशाला उसके गुणों का विकास करके उसके व्यक्तित्व के विकास में सहायक होती है। यही रीज़न है कि चार्ल्स कूले प्राथमिक समूहों को मानव समूहों की नर्सरी कहते हैं। न केवल इतना बल्कि प्राथमिक समूह अपने सदस्यों को समाज के साथ अनुकूलन करने में सक्षम बनाते हैं, मतलब वो उन्हें उस लायक बनाते हैं कि वो समाज में घुल मिल सकें। प्राथमिक समूह बालक में त्याग, सहयोग, दया, प्रेम, सहानुभूति, सहिष्णुता जैसे गुणों का विकास करके समाजीकरण की प्रक्रिया में बहुत ही सहायक होते हैं। इसके अलावा प्राथमिक समूहों का एक महत्व यह भी है कि प्राथमिक समूह संस्कृति के वाहक होते हैं। ये सदस्यों को सांस्कृतिक प्रतिमानों और मूल्यों से परिचित करवाते हैं। प्राथमिक समूह व्यक्ति को धर्म, नैतिकता, रूढ़ियों और परंपराओं का ज्ञान पीढ़ी दर पीढ़ी पहुंचाते रहते हैं। उदाहरण के तौर पर जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हर एक की संस्कृति अलग होती है, रीति रिवाज अलग होता है। सभी व्यक्ति किसी भी तीज त्यौहार को एक जैसा सेलिब्रेट नहीं करते हैं। सबके सेलिब्रेट करने का तरीका अलग अलग होता है, एक यूनिक तरीका होता है। वो जो नियम है, वो जो परंपराएं हैं, ये सब उन व्यक्तियों को कैसे पता चलता है कि दो चार जनरेशन पहले उनके परिवार में ये सब कैसे सेलिब्रेट किया जाता था, ये सब उन्हें कैसे पता चलता है? उनके परिवार के माध्यम से पता चलता है। परिवार के सदस्य ही अपने बच्चों को उनके बारे में बताते हैं, उनके बारे में सारी चीज़ें समझाते हैं, जिसके ज़रिए सारी परंपराएं पीढ़ी दर पीढ़ी आगे बढ़ती रहती हैं। जैसे कि शादी के जो नियम, कायदे कानून आप आज के टाइम पर फॉलो करते हैं और बोलते हैं कि नहीं हमारे परिवार में तो ऐसा ही होता है, तो वो आपको कैसे पता कि ऐसे ही होता है? क्योंकि आपके मम्मी पापा ने ये आपको बताया कि हाँ हमारे परिवार में ऐसे होता है, और उनके मम्मी पापा ने उनको बताया होगा, तो ये पीढ़ी दर पीढ़ी बात चलती रही और आपको आज के टाइम पर पता है कि हाँ आपके परिवार में ये सारे कामकाज इस तरीके से होते हैं। न केवल इतना बल्कि प्राथमिक समूह व्यक्ति की मूल आवश्यकताओं को पूरा करने में भी प्रमुख भूमिका निभाते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि एक व्यक्ति की कई आवश्यकताएं होती हैं, ऐसी आवश्यकताएं जिन्हें टाला नहीं जा सकता है, जिन्हें पूरा करना बहुत ही ज़रूरी होता है। प्राथमिक समूह मानव की उन सभी अलग-अलग आवश्यकताओं की पूर्ति करने में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है और मनुष्य को आंतरिक संतोष प्रदान करता है। तो फ्रेंड्स, ये थी जानकारी प्राथमिक समूहों के सामाजिक महत्व के विषय में। I hope video में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो में दी गई जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। फ्रेंड्स, ये वीडियो अभी इनकम्प्लीट है because video बहुत ही लॉन्ग हो रहा था, तो इसलिए इसकी बाकी की जानकारी इसके नेक्स्ट पार्ट में आएगी, जो कि जल्दी ही चैनल पर प्रोवाइड करा दिया जाएगा। वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए इसको देखना बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सके इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल प्लेट ज़रूर कर दीजिएगा। फ्रेंड्स, वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, जिससे कि ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे बस यही एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि आप खुद भी चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ ही अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करिए, जिससे कि आपके फ्रेंड्स भी जल्दी से जल्दी इस चैनल के साथ जुड़ सकें। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ऑल प्लेट ज़रूर कर दीजिएगा, जिससे कि आपको चैनल से रिलेटेड अपडेट्स टाइमली मिल सके। क्योंकि फ्रेंड्स, इस चैनल पर आपको इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस रेगुलर मिलती रहती हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई जानकारियों के साथ।